असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब लोग उमीद करते हैं सब क्यारियत से होंगे अलहम्दलिल्ला हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं और शुरू करते हैं आज की वीडियो और लास्ट जहां तक आपने देखा तो अब भी मैं उसी को ही कंटिन्यू करूंगी और अब आप सब को पता है कि हम इन कराची पाकिस्तान और जैसा कि मैंने आपको पताया था कि मेरी फैमिली ने एक छोटा सा वैलकम किया था हम लोग का तो यह वही है एरपोर्ट से सीधा घर हम लोग पहुंच गये थे अल्मोस्ट फजर का टाइम जो हो चुका था तो यह चोटी से हमने सेलिब्रेशन की थी जो अभी आप देखेंगे कि मैं आप बोड़ duy辜 है जो के एम चुक कि लुटिज थे जो लिए रगटांगो से अबड़ बया थे दवाने आपक True figuring out वी आर इन पाकिस्तान तो बस हम लोगों ने केक काटा और ये छोटी सी जाहरा खुशी इतनी जादा थी आप लोग समझ सकते हैं कि तीन साल के बाद आप पाकिस्तान आएं अपने पेरेंट से मिलें तो उसकी खुशी कितनी जादा है मतलब क्यूंकि ये वक्त ऐसा था फ्ला तो हम बहुत जादा चीज़े नहीं कर सकते थे बट ये कि बहुत अच्छा लगा और आते के साथ ही मुझे क्या चाहिए था वो क्या हो सकता है अम्मी के हाथ की चाय जो के बहुत याला बहुत डिफरेंट्स आए की वो बनाती है तो मैंने अम्मी को यूनों बोला वही था कि बस आप चाय का कर लीजेगा और साथ में कुछ बेकरी के आइटम्स थे स्नैक्स वगेरा थे तो बहुत जादा हम लोगों को भूग भी नहीं थी तो बस फिर हम सबने जो है न सबसे पहले ये सारी चीज़ों को इंजॉय किया साथ में और इसके बाद बस फिर हम लोगों ने कोशिश की सोने की थोड़ा ही सोए क्योंकि अभी जट लैग चल रहा है और रूटीन जो है न उसको सेटने में टाइम लगेगा और अब जो आपको ये क्लिप नजर आ रहा है कि रतर अनाया तयार हुई वी है ये एक दो दिन बाद फिर थोड़ा रेस्ट किया और सबसे पहले फिर अपने चाच्चू के घर जो है वो हम लोग यहां पर जा रहे हैं सब तयार होके उनको मिलने के लिए फिर उतलकेट को बाइ अहा को सबसे लिए में कहा रहा रहा है वोग क्सकता में गाने کिकिरन में ध्लादेल बादेल कि बादेल मेरे सिब्लिंग्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कि मेरे हजबंड जो आगे सो रहे हैं और मेरा भाई जो गाड़ी चला रहा है सो आप लोग बहुत बूछते रहते हैं मेरे सिब्लिंग्स के बारे में तो अलहमदलिला मैं एक ही बेहन हूं मैं बड़ी हूं और पर तीन भाईयां तीनों मुझसे छोटे हैं तो यहां पर अब हम लोग चाचु की घर पहुंच चुके हैं और माशाला माशाला यहां मेरी का काफी फैमली है कराची में मेरे फादर साइट से और अम्मी की साइट से यानि के मेरा नने हाल जो है वो सब जातर लाहूर होते हैं तो दिल तो चाहर है के वहां भी जाएं बट आम नॉट शोर कि हम जा भी सकेंगे कि नहीं क्योंकि आल दवे कैनेडा से कराची आकि एड़ के साथ और यहां पर मैं एक चीज आप लोगों के साथ जरूर शेयर करना चाहूंगी और मैं मेरी चूंकि अब मैं पाकिस्तान में हूं तो आपको मेरी वीडियो में जादा मेरी फैमली और जो हमारा एक फैमली सिस्टम है उससे रिलेटर ही आपको चीजें और इंफरमेश नहीं बट माशालmill मेरा प्षैमली में हुआ है जहां हम चचा-ताया हम वा, हमगे से कजन सब हमारे आपस में बहुत चलूक है, voll Pip with a love, still एक दुस्रे से मिलके बहुत अच्छा लगता है और ऐसी बात नहीं है कि हमारी फैमिली में चोटी-मोटी अनबन भी हो जाती है लेकिन फिर भी माशाला मैंने कभी ऐसी एद कोई ऐसा मौका नहीं देखा कि जब हम सब मिलके ना बैठे हूँ जैसा कि मैं तो यहां रहती नहीं पाकिस्तान और that's the only thing मेरी फैमिली जिसको मैं मिस करती हूँ क्यानडा में वर ना तो सबी कुछ है वहाँ पे अल्ला का दियावा अल्हम्दलिला पिरफ चाय का बोला था माशाला जी बहुत मज़ा आ रहे हैं हम लोगो को और मैं तो अपना जो ट्रिप का एक-एक दिन एक-एक लम्हा जो है ना वह बरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे हूं हम लोग बहुत मज़ा कर रहे हैं माशाला माशाला और बस अभी जो है यहाँ पे मेरी जो चच्ची है उनकी बहु उन्होंने सब ये चाय का इतमाम किया वा था बड़ा मज़ा आया हम लोगों को बड़ी जबरदस उन लोगों ने चीजे भी बनाई ही थी चाय भी बहुत टेस्टी थी और अब यहाँ पे हम बैठ के आप दे गर्लती उसके साथ भी इन लोगों ने बहुत एंजाय किया आज की वीडियो बस यहीं तक थी स्टे कनेक्टेट फॉर मोर वीडियो स्टिल देन अपने बहुत सारा खयाल रखे मुझे दौमयाद रखे अल्लहाफिस कर दो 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 कि दो बहुत। झाल झाल